हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं आशु ठाकुर Dwarka मैं Dwarka homes में आप सबका स्वागत करता हूं। आज आपको दिखाने लाया हूं ये अमेजिंग duplex flat दिखाने लाया हूं। सेक्टर छह dwarka में ये फ्लैट है। पहले तो अमेजिंग इसका ड्राइंग रूम देखें कितना तो duplex flat है। यहाँ से हमारी एंट्री एंट्री करते ही यहाँ पे आपको शू अपने शूज रख के अंदर एंटर करते हैं इस फ्लैट में। यहाँ पे अपना बैठ के आराम से शूज उतार के अपने शूज रख सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा फ्लैट है। ड्राइंग रूम देख सकते हैं अमेजिंग। ये स्टेयर्स आपको मिलती हैं, duplex flat है, बेड फोर बी एच के का ये duplex flat है। ये स्टेयर्स आप देख सकते हैं। तो अमेजिंग व्यू आता है आपके ड्राइंग रूम और डाइनिंग का। तो ये पूरा ड्राइंग और यहाँ पर डाइनिंग है आपका। तो ड्राइंग डाइनिंग के साथ में आपको ये किचन मिलती है। तो ये आप देखें कितना डिजाइनर इसकी वॉल पैनलिंग की गई है और यहाँ पे भी यहाँ तक आपकी वॉल पैनलिंग है। ये पूरा L E D P U polish का काम पूरा इस पे हो रखा है, आप देख सकते हैं। शैंडलर देखें, फैंस देखें, अमेजिंग फॉल सीलिंग हो रखी है। तो काफ़ी अच्छा फ्लैट आपको ये मिलेगा। जो लोग पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इंस्टाग्राम और फेसबुक पे आपको छोटी छोटी शॉर्ट वीडियोस की इन्फॉर्मेशन जल्दी मिल जाती है, शॉर्ट वीडियोस, तो वहां पे हमें फॉलो करके रखें। तो Dwarka homes सर्च करके इंस्टाग्राम और फेसबुक पे हमें फॉलो कर दें। यूट्यूब पे सब्सक्राइब करना ना भूलें। अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन आपके लिए लाता रहता हूँ। चाहे तो डीडीए स्कीम आए दिखाऊंगा। इस फ्लैट से आपको पूरा लश ग्रीन पार्क दिखता है। ड्राइंग डाइनिंग में आप देखें सनलाइट नेचुरल आती है, पूरा लाइट वाला फ्लैट है। यहाँ पर आपको पूरा इस तरह से मिल जाएगा, देख सकते हैं। तो ये डाइनिंग में आपको यहाँ स्टोरेज स्पेस भी मिलेगा। जैसे आप डाइनिंग यहाँ लगाएंगे तो अपने प्लेट्स हैं, ये सारी जो सामान होता है वो यहाँ पे लगा सकते हैं, यूटेंसिल्स अपने। और ये किचन देखें तो मॉड्यूलर काम मॉड्यूलर काम किचन में हो रखा है। ये सारा स्पेस आपको मिलता है। यहाँ पर डबल बाउल सिंक मिल जाती है। वेंटिलेशन के लिए प्रॉपर आपको विंडोज मिलेंगी। सारा काम आप इनोटेक में हो रखा है। आप देखें सॉफ्ट क्लोज में ये आपका कटलरी सेट है इस तरह से। तो ये स्पेस बहुत ज़्यादा मिल जाएगी किचन में। यहाँ पर सारा देख सकते हैं। यहाँ आप अपना हॉब चिमनी लगा सकते हैं। ये आपको ओ टी जी माइक्रोवेव का स्पेस मिलता है और यहाँ मिलती है आपको आपकी पेंट्री। तो ये स्पेस आपको पूरा पेंट्री का मिलता है इस तरह से। तो आइए अब चलते हैं हमारे फर्स्ट बेडरूम की तरफ। तो इसमें ड्राइंग डाइनिंग के बाद हमें एक बेडरूम नीचे और तीन बेडरूम ऊपर मिलते हैं। तो ये फर्स्ट बेडरूम है। सो, दोस्तों ये हमारा फर्स्ट बेडरूम है। वॉल हाईलाइटेड देख सकते हैं पैनलिंग। यहाँ पर आपको पीयू पॉलिश के साथ वार्डरोब मिलेगी। इसके साथ आपको वॉशरूम तो मिलेगा ही मिलेगा और ये बड़ी बालकनी मिलेगी। और बालकनी से एक बार व्यू देखो इसका, बहुत ही प्यारा व्यू नजर आता है आपको पार्क फेसिंग।
तो बालकनीज तो ऊपर भी मिलेंगी जो आपको और यही व्यू दिखाएंगी ऊपर वाले से, पर देखो अमेजिंग पार्क व्यू है और लश ग्रीन पार्क नज़र आएगा। हमेशा ही आपकी बालकनी से आपको यही व्यू मिलेगा। सामने कोई फ्लैट नहीं है, कोई आपकी बालकनी में ताका झांकी जैसे होता है कि वो सब कोई नहीं कर रहा। द्वारका का पूरा फील आएगा कि हाँ यार लश ग्रीन सोसाइटी है। आप देखें पूरा वेल मेंटेन पार्क है, तो डेवलप पार्क मिल जाएगा। तो ये सोसाइटी, इसका व्यू मैंने दिखाया। ये इसके साथ आपको वॉशरूम मिलता है, इस बेडरूम के साथ आपको ये वॉशरूम मिलेगा, ये देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करूंगा आपको फ्लैट पसंद आ रहा होगा, इंटीरियर पसंद आ रहा होगा, या कुछ भी चीज़ आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब चलते हैं अपने, तो फ्रेंड्स अब duplex flat है तो ऊपर जाना ही पड़ेगा। एक बेडरूम नीचे मिल जाएगा, ड्राइंग डाइनिंग किचन मिल जाएगी आपको। अब चलते हैं ऊपर। वीडियो में कुछ भी पसंद आए, चाहे आपको डिज़ाइन पसंद आए, इंटीरियर पसंद आए, साइज़ पसंद आए, लोकेशन, पार्क, तो लाइक ज़रूर करें। तो यहाँ से हम चलेंगे अपने, और ये देखें ये जो पूरा आप स्टेयर्स देख रहे हैं इस पर इटालियन मार्बल लगा हुआ है। तो ये इटालियन मार्बल यहाँ आपको अगेन आप देखें कि ब्यूटीफुल हाईलाइट किया गया है वॉल को इस तरह से। और इस शैंडलर का मज़ा, और जो आप इधर से टर्न करेंगे तो इस शैंडलर का मज़ा जो डुप्लेक्स में ही फील देता है आपको, वो duplex flat में ही आ सकता है। तो ये आपको, हम ऊपर आएंगे तो यहाँ पर हमें मिलता है दोबारा से हमारा काउच एरिया। तो इसको आप एक तरह से जिस भी तरह से यूज़ कर सकते हैं, यूटिलाइज कर सकते हैं। एक स्मॉल एरिया यहाँ मिलता है। ये आपकी दोबारा से वॉल को हाईलाइट किया गया है। यहाँ पर भी आपको ओपन एरिया मिल जाएगा इस तरह से। अब हमारे बेडरूम्स की बात करें तो हमारा सेकंड बेडरूम, थर्ड बेडरूम और फोर्थ बेडरूम उस साइड मिलेगा। तो अपने बेडरूम्स दिखाता हूँ। सबसे पहले सेकंड बेडरूम की बात करूँ तो ये हमें एक बेडरूम मिलेगा। ये आपको एल ई डी पैनल के लिए स्पेस मिलेगा। बालकनी दो बेडरूम से अटैच है, ये वाली भी जैसे नीचे दिखाई थी वैसे ही सेम रनिंग बालकनी है। और एक बालकनी आपको यहाँ भी मिलेगी, ये और बड़ी वाली बालकनी है भी। इस बालकनी का साइज़ देखो दोस्तों, इतना बड़ा आपको बालकनी मिलेगी। यहाँ पर आप अपना वॉशिंग एरिया टैप लगा हुआ है। और यहाँ से व्यू देखें एक बार दोबारा से, बहुत ही प्यारा व्यू है यार। यहाँ बैठ के आप शाम को चाय पियो अपनी, या मॉर्निंग में योगा करना हो कुछ भी, तो ये व्यू आता है। बिल्कुल सोसाइटी से लगता हुआ ये डी डी ए का पार्क है, लश ग्रीन पार्क आपको मिलेगा। और ये काफ़ी बड़ा पार्क है, लास्ट तक वो सोसाइटी आप देख रहे होंगे एंड में, वहाँ तक ये पार्क है। काफ़ी बड़ा पार्क मिल जाएगा, लश ग्रीन। सो दोस्तों मज़ा आ रहा होगा, आ रहा है ना मज़ा, तो मज़ा लीजिए फ्लैट का। ये मैंने आपको बालकनी दिखाई, ये वाला स्पेस अलग से मिला हुआ है। आपने जो स्प्लिट एसीज लगेंगे उसके जो आउटडोर यूनिट्स होते हैं वो इधर आप सेफ्टी के साथ यहाँ लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये आउटडोर यूनिट यहाँ लगेंगे। ये इसके साथ हमें मिलेगा वॉशरूम, ये दो बेडरूम के साथ अटैच है वॉशरूम।
सो, दोस्तों इस वॉशरूम का साइज भी काफ़ी बड़ा मिलेगा आपको। यहाँ पर सेपरेट शावर एरिया मिलेगा, यहाँ पर आपकी सीट मिलेगा वॉशरूम का, और दो बेडरूम से अटैच है ये वॉशरूम। सो गाइज आपको वॉशरूम दिखाया, ये हमारा थर्ड बेडरूम है। मास्टर बेडरूम भी बना सकते हो, काफ़ी बड़ा बेडरूम है ये। तो ये आपको काफ़ी बड़ा बेडरूम मिल जाएगा, थर्ड बेडरूम है ये। तो इसके साइज़ की बात करूँ तो चार आठ बारह और लगभग तेरह, दो चार छः आठ दस बारह, बारह बाई साढ़े तेरह का ये रूम साइज़ है। काफ़ी बड़ा साइज़ मिल जाएगा। ये पूरा वॉल पैनलिंग देख सकते हैं, इतनी बड़ी आपको वार्डरोब मिलेगी पूरी स्पेशियस। अगर आपको खोल के भी दिखाऊं तो इस तरह से लाइट के साथ ये इस तरह से वार्डरोब। और जो मैं एक और बालकनी जो इसमें मिलती है, जैसे रनिंग नीचे थी वैसे ही यहाँ पर भी रनिंग बालकनी है। तो इस फ्लैट में ये थर्ड बालकनी है, तीसरी बालकनी दिखा रहा हूँ। और इधर से भी ये पूरा व्यू आपको पूरे फ्लैट से यही व्यू नज़र आता है। आप चलते हैं अपने फोर्थ बेडरूम की तरफ। ये हमारा फोर्थ बेडरूम है, इसको आप मास्टर बेडरूम बना सकते हैं, सेपरेट वॉशरूम मिल जाता है इसमें। इसके साइज़ की बात करूं दो चार आठ बारह और लगभग तेरह, दो चार छः आठ दस बारह, तो बारह बाई साढ़े तेरह का ये रूम साइज़ है आपका। और ये देख सकते हैं यहाँ पूरी वार्डरोब, यहाँ पर आपको मिलेगा एल ई डी पैनल, बहुत ही डिज़ाइन इसमें बहुत ही अमेजिंग डिज़ाइनर फ्लैट है ये, लग्जरी सेगमेंट में ही फ्लैट है। इसके साथ आपको एक वॉशरूम और मिलेगा, ये थर्ड वॉशरूम है, ये वॉशरूम भी देख सकते हैं। रूम ये मैंने आपको फोर बेडरूम्स दिखाए, थ्री वॉशरूम्स के साथ, थ्री बालकनीज इसमें मिलेंगी आपको। अमेजिंग duplex flat है ये। फ्लैट उन लोगों के लिए खास तौर पे है जो लोग डुप्लेक्स का फील लेना चाहते हैं, तो उनके लिए साइजेस और वो सब मैटर करता है। बट duplex flat लेना चाहते हो, सेक्टर छः में है, मार्केट पास है सेक्टर छः की, सेक्टर दस की, स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स सेक्टर ग्यारह का भी पास में है यहाँ से, मेट्रो आपको सेक्टर दस की मिल जाएगी यहाँ से। तो सारी अच्छी लोकेशन है सेक्टर छः की, प्राइम लोकेशन, सोम अपार्टमेंट। इसका जो प्राइस है वो है three crore eighty eight lakh rupees, three crore eighty eight lakh rupees. इसके लिए आप साइट विजिट कर सकते हैं सैटरडे संडे। मेरा मोबाइल नंबर स्क्रीन पे गिवन है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। अब मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.